तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं one and only Divi's lab के बारे में। और आज आप देखिए कि divis lab के स्टॉक में सात साढ़े सात परसेंट की हमको भारी गिरावट देखने को मिल रही है। क्यों है गिरावट? तो आज के दिन यहाँ पर क्वार्टर टू के नंबर आए हैं और I would say कि नंबर्स यहाँ पर काफ़ी वीक हमको देखने को मिल रहे हैं, जिसकी वजह से स्टॉक में इतनी ज़्यादा वीकनेस हमको देखने को मिल रही है। तो डेफिनेटली रिजल्ट यहाँ पर ख़राब आए हैं, लेकिन इस खराब रिजल्ट के पीछे क्या प्रोबेबल कारण, रीज़न हो सकते हैं, वो आपके साथ मैं यहाँ पर साझा करने की कोशिश करूँगा। रिजल्ट को पूरा एनालाइज करेंगे, आगे की रणनीति, टेक्निकल चार्ट पे लेवल्स क्या हो सकते हैं, बाइंग के अगर करनी है या फिर नहीं करनी, मेरा पर्सनल ओपिनियन क्या है, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे, वीडियो के साथ बने रहिए। तो देखिए, कहीं ना कहीं divis lab के रिजल्ट यहाँ पर जो वीक आए हैं वो एक्सपेक्टेड था, कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेड था। उसके पीछे रीज़न है कि आज से करीब थ्री वीक पहले, जी हाँ, तो थ्री वीक पहले आप देखिएगा कि आपके साथ एक वीडियो शेयर किया था जहाँ पर मैंने एक बड़ी अपडेट आपके साथ साझा की थी, जब यहाँ पर डिवीज़ का जो एक्सपोर्ट शिपमेंट का डेटा रिलीज़ हुआ था वो आपके साथ मैंने साझा किया था, जहाँ पर साफ-साफ नज़र आ रहा था कि इनके बिजनेस में यहाँ पर वीकनेस हमको देखने को मिल रही है। ओवरऑल बिजनेस में 24% का डिक्लाइन था, मोलनुपिराविर में 45% का डिक्लाइन हमको देखने को मिल रहा था क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। मोलनुपिराविर इनका एक कोविड प्रोडक्ट था जो काफ़ी ज़्यादा ये सेल कर रहे थे, काफ़ी ज़बरदस्त रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन आ रहा था बिकॉज कोविड का इम्पैक्ट देखने को मिल रहा था पिछले दो साल तक हमको, और बेस बिजनेस में भी इम्पैक्ट था। अगर आपको देखिए डिटेल में समझना ये वीडियो आपने नहीं देखा था तो अभी भी इसको जाके आप देख सकते हैं, आपको काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर समझ में आएगी। और इसी वजह से यहाँ पर रिजल्ट में भी वीकनेस देखने को मिल रही है, लेकिन ज़्यादा ही मतलब ज़्यादा ही वीक नंबर नज़र आ रहे हैं, ऐसा मुझे इतना एक्सपेक्टेड नहीं था जितने यहाँ पर नंबर ख़राब आए हैं। चलिए एक बार एनालाइज करते हैं नंबर को, तो आप देखिएगा तो ये लाख में वैल्यू है, करोड़ में बात करेंगे। पिछले साल सितंबर में था 1987 करोड़ का रेवेन्यू, अब की बार हो चुका है 1854 करोड़ का। तो रेवेन्यू में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे आप देखिए करीब करीब यहाँ पर अच्छी खासी आठ परसेंट के आसपास हमको यहाँ पर डिक्लाइन देखने को मिल रही है। सिक्वेंशियली तो देखिए और भी ज़्यादा यहाँ पर रेवेन्यू डाउन है, 2254 करोड़ का रेवेन्यू 1854 करोड़ हो चुका है। तो क्वार्टरली बेसिस पे तो 18 से 20 परसेंट की यहाँ पर हमको गिरावट देखने को मिल रही है। टॉप लाइन पूरे अच्छी तरीके से यहाँ पर ध्वस्त हो चुकी है। प्रॉफिट की बात करें तो 606 करोड़ का प्रॉफिट 493 करोड़ रह चुका है। तो वाई वाई बेसिस पे जो प्रॉफिट है ऑलमोस्ट आप देखिए कि यहाँ पर ऑलमोस्ट 20 परसेंट डाउन है और सिक्वेंशियली तो यहाँ पर और भी ज़्यादा डाउन है। 700 करोड़ का प्रॉफिट 493 करोड़, तो यहाँ पर मान के चलिए कि 35 परसेंट के आसपास प्रॉफिट भी डाउन है। तो यहाँ पर अच्छा खासा क्वार्टरली बेसिस पे भी, ईयरली बेसिस पे भी हमको टॉप लाइन और बॉटम लाइन में इंपैक्ट आता हुआ देखने को मिला है। अगर मैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन या एबिटा मार्जिन की बात करूं तो वो मैंने कैलकुलेट किए हैं, करीब करीब 33% के आसपास निकल के आते हैं। अगर मैं इसको कंपैरिजन करता हूं पिछले साल के क्वार्टर्स के मुकाबले, सितंबर क्वार्टर के मुकाबले, तो देखिए 41 था, अभी रह चुका है 33%। जून में था 38, अभी रह चुका है 33। तो मार्जिन्स में भी अच्छा खासा हिट है। तो डेफिनेटली नंबर्स काफ़ी वीक हैं, जिसकी वजह से स्टॉक में भी इतना प्रेशर हमको देखने को मिल रहा है। अब आगे की क्या रणनीति होनी चाहिए? देखिए मेरा ऐसा मानना है, पर्सनल ओपिनियन है कि यहाँ पर मुझे लग रहा है ये बेस बन चुका है। यहाँ पर कहीं ना कहीं एक हाई बेस इम्पैक्ट नज़र आ रहा है और यहाँ पर मोलनुपिराविर के जो ऑर्डर्स थे वो सक्सेसफुली यहाँ पर फुलफिल हो चुके हैं। अब यहाँ पर जो मोलनुपिराविर का जो इम्पैक्ट है वो ज़्यादा आई थिंक अगले क्वार्टर में आता हुआ देखने को नहीं मिलेगा। जैसे कि हमने यहाँ पर भी देखा था कि जो मोलनुपिराविर की जो सेल्स है वो लगातार गिरती जा रही है। देखिए 131 करोड़ थी, 108 sorry M U S D million, 67, 37। अब यहाँ पर जो थर्ड क्वार्टर होगा उसमें और भी कम सेल्स होगी। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं हाई बेस इम्पैक्ट हमको देखने को मिल रहा है। मतलब कि जो ये इनकी 2000 करोड़ की सेल्स थी उसमें कोविड प्रोडक्ट मोलनुपिराविर का काफ़ी बड़ा यहाँ योगदान था, जो अब धीरे-धीरे यहाँ पर हमको कम होता हुआ देखने को मिलेगा। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है यहाँ पर जो एक्सपोर्ट इश्यूज़ हैं वो रिजॉल्व होते हुए नजर आएंगे, हाई बेस इफेक्ट यहाँ पर अब कम होता हुआ नजर आएगा और रॉ मटेरियल इन्फ्लेशन ऑब्वियसली यहाँ पर कम हो ही रहा है। तो इसकी वजह से ये स्टॉक में जो गिरावट हो रही है, मुझे लग रहा है, देखिए पर्सनली ऐसा मेरा मानना है कि यहाँ पर एक मौका बन रहा है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए कि इसको बाय किया जाए। अब मेरी बात करें तो मैं इसमें ऑलरेडी इन्वेस्टेड हूँ और ऑलरेडी मैं लॉस में हूँ, लेकिन मेरा अलोकेशन यहाँ पर ऑलमोस्ट काफ़ी हो चुका है, तो मैं यहाँ पर और ऐड करने की कोशिश नहीं करूँगा। अगर आपका अलोकेशन प्रॉपर नहीं है तो आप इसको धीरे-धीरे यहाँ पर ऐड करना शुरू कर सकते हैं। लेकिन अगर मैं देखूँ टेक्निकली तो एक अच्छे खासे रेंज बाउंड, अ, जो है कंसोलिडेशन में हमको ये स्टॉक देखने को मिल रहा है। नीचे की साइड देखिए काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पर जो है डिमांड जोन है इसका, यहाँ पर अच्छी खासी डिमांड आती है। लेकिन अगर यहाँ पर सप्लाई आई, हालांकि देखिए आज यहाँ पर कॉन कॉल भी होने वाली है, कॉन कॉल में अगर नेगेटिव चीज़ें निकल के साई, सामने आई और तो यहाँ पर स्टॉक और गिर सकता है। कॉन कॉल में कुछ पॉजिटिव आ गया मैनेजमेंट की तरफ से तो स्टॉक में वापस से रिकवरी आती हुई देखने को मिल सकती है। तो ये स्टॉक अगर यहाँ से गिरता है तो फिर इसका जो नेक्स्ट लेवल होगा वो बत्तीस सौ का होगा, उसके बाद ये तीन हज़ार तक भी आता हुआ देखने को मिल सकता है। तो अगर आप लॉन्ग टर्म निवेशक हैं, आपके पास यहाँ पर प्रॉपर एलोकेशन नहीं है डिवीज़ का, तो आप इसको एस I P वे में अभी यहाँ पर बाय करना शुरू कर सकते हैं। देखिए हो सकता है मैं इसमें थोड़ा सा बायस्ड हूँ क्योंकि मैं ऑलरेडी इन्वेस्टेड हूँ, लेकिन अगर आपको बिजनेस समझ में आता है तो आप बाय कीजिएगा, नहीं आता है तो आप इसमें बाय मत कीजिए, इसमें से आप सेल भी कर सकते हैं। ये मैं कंप्लीटली आप पे डिपेंड करता है, आपकी रिस्क एपेटाइट, आपकी इंडस्ट्री की समझ को यहाँ पर, अ, फैक्टर इन करके आपको डिसीजन लेना है। ऐसा नहीं मैंने बोल दिया तभी आपको बाय करना है। मेरे ख्याल से ये एक लॉन्ग टर्म मौका है इस बिजनेस को बाय करने का, क्योंकि फंडामेंटली बहुत ज़बरदस्त कंपनी, आगे के ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट काफ़ी अच्छे नज़र आते हैं, मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है और यहाँ पर एक अच्छे बिजनेस को वर्स्ट फेज में खरीदना मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छा रहता है लॉन्ग टर्म में। अब ये बिजनेस काफ़ी मजबूत है लेकिन शॉर्ट टर्म हेडविंड्स के थ्रू गुजर रहा है, तो उसकी वजह से स्टॉक में करेक्शन हो रही है। तो अच्छे बिजनेस को बुरे वक्त में खरीदना मेरे ख्याल से एक फ़ायदे का सौदा साबित हो सकता है। आपका नज़रिया थोड़ा लंबा रहना चाहिए, शॉर्ट टर्म में ज़रूर इश्यूज रह सकते हैं, स्टॉक तीन हज़ार तक भी आ सकता है, मैं ऐसा नहीं कह रहा नहीं आ सकता, तीन हज़ार तक भी आ सकता है। तो यहाँ पर मौका होना चाहिए बाइंग का। देखिए मैं भी बाय करूँगा अगर यहाँ पर सारी चीज़ें सही रहीं, अलोकेशन मेरा हालांकि काफ़ी ज़्यादा हो चुका है, लेकिन अगर यहाँ पर और बहुत ज़्यादा नीचे आया और फंडामेंटल्स यहाँ पर अच्छे रहे और आगे के प्रॉस्पेक्ट अच्छे नज़र आए, हालांकि देखिए सिक्स, सिक्स ग्रोथ ड्राइवर जो है इनके वो किक इन करते हुए नजर आएंगे अगले दो साल में, जो मैं आपके साथ पहले भी साझा कर चुका हूँ। तो यहाँ पर और बाय करने की मैं चेष्टा करूँगा, लेकिन आप चेष्टा तभी करिएगा जब आपको यहाँ पर बिजनेस पे भरोसा हो, मैनेजमेंट पे भरोसा हो, एपीआई सेक्टर पे भरोसा हो और यहाँ पर चाइना प्लस वन थीम पे भरोसा, तभी बाय कीजिएगा, अदरवाइज आप इसको अवॉइड भी कर सकते हैं। तो आई होप दोस्तों ये अपडेट आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो आप ज़रूर लाइक कीजिए और यहाँ पर देखिए आपका क्या मानना है कंपनी को लेकर, रिजल्ट आपको कैसे लगे वो भी आप ज़रूर शेयर कर सकते हैं। और कॉन कॉल में यहाँ पर क्या चीज़ें निकल के सामने आती है वो आपके साथ मैं अगले वीडियोज़ में शेयर करूँगा, तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और पुराने वीडियोज़ नहीं देखे हैं अभी तक ज़रूर देख लीजिए। तो आई होप दोस्तों वीडियो पसंद आया, लाइक करके ज़रूर जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और आपका ओपिनियन ज़रूर शेयर करना कमेंट बॉक्स में।